आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि कैसे आपने ये जो है एलसीडी ये ऐड करनी है अपनी Proteus में। तो ये एक्सटर्नल लाइब्रेरी मैंने ऐड किया है, तो आपके पास एक्सटर्नल लाइब्रेरी हो तभी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आपके पास लाइब्रेरी कहाँ से आएगी, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया, वहाँ से जाके आप ये LCD library download कर लें। और उसको डाउनलोड करने के बाद ये जिप फाइल इसको अनजिप करें, अनजिप करने या एक्सट्रैक्ट हेयर कर दें। तो मेरे पास ऑलरेडी है, तो अनजिप एक्सट्रैक्ट हेयर करके आपके पास ये फोल्डर आ जाएगा। इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन कर दें और इसमें दो फाइलें, इन दोनों को आप कॉपी कर दें। कॉपी करने के बाद आप वहाँ पर जाएंगे जहाँ पर Proteus आपके पास इंस्टॉल है और वहाँ पर इसको ऐड करना है। तो वो आपको कहाँ से मिलेगा फोल्डर, आप यहाँ से आप Proteus सर्च कर लें, आपके पास जिस नाम से भी है। तो इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन फाइल लोकेशन पे जाएं। फाइल लोकेशन पे जाने के बाद आप Proteus सेवन प्रोफेशनल पे क्लिक करें और उसके बाद जो है यानी एक स्टेप बैक आएंगे। उसके बाद आप यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइब्रेरी के नाम से एक फोल्डर है, तो इसको आप राइट क्लिक करके ओपन कर दें और उसके बाद इसको आप यहाँ पर पेस्ट कर दें। मेरे पास ऑलरेडी है, दोनों फाइल आपने पेस्ट करें, मेरे पास ऑलरेडी है तो मैं पेस्ट नहीं करना चाहता, मैं कैंसिल कर देता हूँ। और उसके बाद आप क्या करेंगे, आप अपने Proteus को अगर आपके पास ओपन है तो उसको आप क्लोज़ कर दें और दोबारा ओपन कर दें, तो आपके पास ये लाइब्रेरी ऐड हो जाएगी। ठीक है, तो आप उसके बाद आप यहाँ पर आएंगे, जब आपके पास वो ऐड कर दिए तो आप यहाँ पर सर्च करेंगे एलसीडी और उसके बाद लाइब्रेरी उसके साथ लिख दें। तो देख सकते हैं यहाँ पर सिक्सटीन क्रॉस टू और ट्वेंटी क्रॉस फोर की दोनों अवेलेबल है। तो उसके ऊपर मैं डबल क्लिक करता हूँ और उसके बाद ओके क्लिक करता हूँ, यहाँ पर इसको मैं रख लेता हूँ। इसके पिन नंबर है तो उसी तरह जिस तरह एलसीडी की होती है वी एस एस है और उसके बाद वी डी डी है। तो इसको आपने फाइव वोल्ट सॉरी इसको ग्राउंड करना है, इसको फाइव वोल्ट लगानी है और ये जो है ना इसको आपने पोटेंशियोमीटर लगाना है। रीसेट आपके आर्डिनो के साथ इंटरफेस करेंगे, रीड राइट को ग्राउंड करेंगे, एनेबल को भी आर्डिनो के साथ इंटरफेस करेंगे। उसके बाद D naught to D three आप इसको छोड़ दें, यूजेबल नहीं है, और डी फोर सी डी सेवन तक आप इनको आर्डिनो के साथ कनेक्ट करेंगे। तो इसी तरह आप ये लाइब्रेरी जो है ना ऐड कर सकते हैं, ये एल सी डी ऐड कर सकते हैं अपने Proteus में। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो चैनल को जाके सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल विजिट करें, आपको बहुत सारे आर्डिनो रिलेटेड प्रोजेक्ट मिलेंगे, वीडियोस मिलेंगे, सर्किट मिलेंगे और ये लाइब्रेरी जो है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ नीचे मैंने लिंक, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।